Non stop entertainment के लिए SUBSCRIBE करें शेमारू चैनल्स।
डा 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 रफू। <laughs> रफू करा लो रफू, और कोई छोटा रफू और कोई बड़ा रफू, अरे रफू रे रफू।
Govinda.
ये सुई भी बड़ी गजब की चीज है कसम से, कभी सुई से धागा निकल जाता है, कभी धागे से सुई निकल जाती है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक कर रहा है ये सुई खा जाओ। लो हंस रहे, अच्छा हंस लो हंस लो, मेरी तो जिंदगी लिखी हुई है फटी हुई चदरिया पे।
माँ ठीक ही कहती है, तुम कपड़े बहुत बिगाड़ते हो।
अच्छा तो दो दिन के लिए तुम यहाँ आई हो और माने तुम्हारे भी कान भर दिए। अरे पच्चीस किलोमीटर दूर है मेरा कॉलेज। कितने किलोमीटर?
पच्चीस किलोमीटर।
जी जी पच्चीस किलोमीटर। पच्चीस किलोमीटर जाते जाते वो भी धूप में, कपड़े तो क्या अच्छे भले आदमी की शक्ल भी छपड़े की तरह हो जाती है।
अरे क्यों नखरे दिखा रहा है अपनी बहन को? तेरा बड़ा भाई देख कितना सीधा है और तू है क्या अफसर बना जा रहा है।
हाँ, सीधा है।
देख कोई आया है।
अफसर बना जा रहा हूँ? काय का अफसर बना जा रहा हूँ? मैं कोई अफसर नहीं बन रहा। अरे जो तुम्हारे बड़े लड़के ना, मेरे बड़े भाई साहब, वही मुझे अफसर बनाना चाहते हैं। आई ए एस का एग्जाम दे रहा हूँ। किसका?
पहले दरवाजा खोल।
आई ए एस का। ऐसी छोटी मोटी बात थोड़ी है। अगर तुम लोग मुझसे जलते हो तो मैं आई ए एस का एग्जाम दूंगा ही नहीं, अफसर बनता ही नहीं। मैं नहीं जाता कॉलेज, जाओ, नहीं जाऊंगा आज से कॉलेज, जाओ। क्या कर लोगे? कॉलेज जाऊंगा।
क्यों नहीं जाएगा कॉलेज?
जाऊंगा जाऊंगा।
जाएगा ना?
हाँ।
अच्छा ये लो कपड़े लाए हो बॉम्बे से, बढ़िया जीन्स टी शर्ट सिर्फ तेरे लिए, तेरे लिए।
कौन पहनता है ये फटी हुई शर्ट?
पाए लागो माँ।
जीते रहो।
वाह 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 वाह।
हेलो दीदी, कैसी हैं आप? हेलो।
रियली भैया, you are great, superb. <laughs>
अरे क्या अंग्रेजी में गाली दे रहा है?
ओहो माँ, ये गाली नहीं दे रहा है, तारीफ कर रहा है।
ओह
दीदी आप कभी आई?
बस आज ही आई हूँ।
आज आई हैं आप?
अरे अब तो रोज ही आती रहेंगी।
ओहो ओहो ओ कंग्रेचुलेशंस कंग्रेचुलेशंस।
जीजा जी का ट्रांसफर हो गया अपने थाने में। चलो कम से कम थानेदार के साले का खिताब तो मिल ही गया।
शरीर।
कॉलेज के सालाना जलसे पर अब रहीम और उसके साथी अपना प्रोग्राम पेश करेंगे।
लहू का रंग एक है, दुनिया के हर इंसान का, वफा का ढंग एक है, धर्म और ईमान का। दर्द बड़ा ही होता है, दर्द बड़ा ही होता है जब किसी का बहे लहू, वो चाहे हो तेरा लहू या मेरा लहू, मेरा लहू,
मेरा लहू, मेरा लहू।
अगर खुदा ये सोचता कि माँ के सर पे ताज हो तो कौन उसको रोकता। अगर विधाता चाहता धर्म का जग पे राज हो तो कौन उसको टोकता। अगर खुदा ये सोचता कि माँ के सर पे ताज हो तो कौन उसको रोकता। अगर विधाता चाहता धर्म का जग पे राज हो तो कौन उसको टोकता। दिलों में फूट डालना तो काम है बेईमान का, लहू का रंग एक है दुनिया के हर इंसान का। दर्द बड़ा ही होता है, दर्द बड़ा ही होता है जब किसी का बहे लहू, वो चाहे हो तेरा लहू या मेरा लहू, मेरा लहू,
मेरा लहू, मेरा लहू।
प्यार की पुरवैया चले तो पूछे कब पता हिंदू या मुसलमान का। करम की धूप जब खिले तो पूछे कब पता अरब या हिंदुस्तान का। प्यार की पुरवैया चले तो पूछे कब पता हिंदू या मुसलमान का। करम की धूप जब खिले तो पूछे कब पता अरब या हिंदुस्तान का। दिलों में फूट डालना तो काम है नादान का। लहू का रंग एक है दुनिया के हर इंसान का। दर्द बड़ा ही होता है, दर्द बड़ा ही होता है जब किसी का बहे लहू, वो चाहे हो तेरा लहू मेरा लहू, मेरा लहू।
चल गुरु, घंटी बज के चल। चलना।
अरे छोड़ना यार, आज तक कौन सा क्लास अटेंड किया है?
गुरु, पार्टी दिख रही है क्या?
क्या देख रहे लिया बाप? ललित
क्या है?
लगता है कॉलेज में नहीं है।
ऐसा मुझे भी लग रहा है।
आने दे भिड़ो, हाथ डाल के देखता हूं।
छोड़ मुझे, मैं कहती हूँ छोड़ मुझे।
छेनो एक बार जिसका हाथ पकड़ लेता बेबी फिर जिंदगी में नहीं छोड़ता क्या?
तेरी तो।
वाह क्या मुलायम हाथ है, कहीं हाथ में मोच तो नहीं आ गई?
वाह, तेरा बाप है बे।
कौन है बे?
क्या मुलायम कंधा है, कहीं कंधे में मोच तो नहीं आ गई? अच्छा सुन, अगर जोर आजमाइश करनी है तो किसी मर्द के साथ कर, छोकरी का हाथ क्या पकड़ता है?
चल रे चल, रास्ता नाप।
अच्छा सुन, तू एक काम कर, तू चल, मैं आता हूं।
अरे जाने जिगर, तू क्यों बीच में आ रहा?
प्लीज झगड़ा मत करो, इन गुंडों की मुंह मत लगो।
हट, गुंडा होगा तो अपने घर में, साला कॉलेज।
जी, आपका नाम?
हाँ जी, Govinda.
Thanks.
अच्छा मैं, अबे ओए बंबई के बटाटे, ये नौटंकी लिए कहा जा रहा है? गांव में मुजरा करवाएगा क्या इन छोकरों से? हाँ? अबे ओए ढक्कन,
अबे ओ भेड़ो, अगर दोबारा मेरी गर्लफ्रेंड की तरफ देखा ना तो ऐसा फिरा डालूंगा क्या, ऐसा तड़ी पर करूंगा कि फिर दोबारा इस शहर में नजर नहीं आएगा, समझा?
अबे तड़ी पार तो लोग बंबई में करते हैं, ये गांव है गांव। पहले मैं तुम लोगों को गंगा पार तो कर दूं।
तू क्या गंगा पार करेगा, अभी तेरी वाट लगाता हूं।
तुम्हारी तो सालो। आओ साले, उठ उठ साले। हाँ बोल।
छोड़, छोड़ दे मुझे, छोड़ दे मुझे, अगर मुझे छोड़ दे, छोड़ दे,
हाँ हाँ, न जाव सैया छुड़ा के बैया, कसम तुम्हारी मैं रो पड़ूंगा।
छोड़।
साला गर्लफ्रेंड। हाँ, बाप ने कभी गर्लफ्रेंड देखी थी क्या? साले अंग्रेज चले गए, लल्लू छोड़ गए।
भेड़ो छेनो तुझे नहीं छोड़ेगा क्या?
क्या बात है, क्यों शोर मचा रखा है?
दो सौ दे के दो हजार लिखवा लिया मालिक।
पैसे लेने हैं तो लो, नहीं तो दफा हो जाओ यहाँ से, भिखारी कहीं के। लगा अंगूठा।
अरे मत मारो, क्या कर रहे हो?
अरे मर गया, अरे सरकार बचा लो, अरे सरकार बचा लो, अरे मर गया सरकार, ओ सरकार, ओ सरकार आपके पैर पड़ता हूँ, मैं आपके पैर पड़ता हूँ सरकार, बचा लो।
ए, मत मारो, ये मर जाएंगे तो पैसे कहां से मिलेंगे? इन सब की जमीनों पर कब्जा कर लो।
क्या कर रहे हो? अरे क्यों जुल्म कर रहे हो? अरे क्या कर रहे हो? छोड़ दो, हम लोग गरीब हैं। मालिक, ठाकुर, हमें माफ कर दो, हमें बचा लो, हमें माफ कर दो मालिक, हम गरीब लोग हैं मालिक, मालिक हमें माफ कर दो।
अरे पैसे तो मैं वसूल कर ही लूंगा।
नहीं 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 नहीं, छोड़ दीजिए ठाकुर साहब, छोड़ दीजिए।
अरे शोर क्यों मचा रही है?
नहीं नहीं।
पैसों की वसूली तो करने दे।
श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय।
माँ, प्यारी माँ,
अरे धनेश्वर मेरे बेटे, जीते रहो जीते रहो।
पाए लागू माँ जी। माँ, ये मेरी छोटी सी भेंट स्वीकार करो। अपनी माँ के लिए मैं दुर्गा माँ की मूर्ति लाया हूँ।
अरे जुग जुग जियो बेटे।
वैसे मेरी दुर्गा तो तू ही है माँ।
आ गया साला कड़छा। गांव में पच्चीस पचास चमचे मरे होंगे तो इस कड़छे का जन्म हुआ होगा।
तुम मेरा कितना ख्याल रखते हो।
अरे क्यों ना रखूं माँ, जब से तेरे इन चरणों का आशीर्वाद लेके मैंने धंधा शुरू किया है माँ, दिन दूनी रात चौगनी तरक्की हो रही है।
ओ <laughs> हाँ,
देख माँ, तेरी दया से मैंने एक गाड़ी और खरीद ली।
अरे वाह।
लेकिन माँ, सबसे पहले तुझे और धर्म भैया को इस गाड़ी में बिठा के तीर्थ यात्रा ले जाऊंगा मैं।
<laughs> हाँ, ओ बेटे तू कितना अच्छा है।
तीर्थ स्थान जाने के बाद तू तो अपने पाप धो लेगा, लेकिन तेरे पाप धुलने के बाद तीर्थ स्थानों का क्या होगा? वो बेचारे अपने पाप धोने कहाँ जाएंगे?
Govinda, धनेश्वर को तू अपनी तरह समझता है? कॉलेज में वो तेरी तरह दंगा फसाद नहीं करता, समाज सुधार के काम कर रहा है और गांव में एक मंदिर भी बनवा रहा है।
मंदिर समिति का चेयरमैन हमने धर्म भैया को बनाया और सारा चंदा माँ के पास जमा कराया।
<laughs>
वाह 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 वाह, बड़े घा घो गुरु। चंदे के सारे पैसे का गड़बड़ और घोटाला तुम कर जाओगे और फंसेंगे मेरे बड़े भैया और मेरी मैया।
देख रही मैया, ये Govinda हमें हमेशा गलत समझता है।
हट चोर।
बचपन में हमारी माँ मर गई, इसलिए हम तुझे अपनी मैया समझते और धर्म भैया को अपना भैया समझते।
बेटे
<laughs>
Govinda,
देख माँ ये क्या कर रहा है।
ओए होए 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 होए, देखो ना माँ, बेचारा बड़े भैया की खेती में काम करते करते कितना पतला दुबला और मरतुकड़ा हो गया है। ये तेल लगाना नहीं छोड़ेगा।
देख रही मैया, हम तो तेरे प्यार की खातिर आते हैं और ये हमें जल्दी कट्टी सुनाता है। कोई और कहे तो गोली मार दे।
सुनाने दो। देखो हमने तुम्हें हमारा भाई बनाया ना, जलता है।
<laughs> ऐसे ही मजाक कर रहे हैं।
अरे मैया, हमने तो शहर से कुछ साधुओं को हवेली पे बुलाया है।
क्या हुआ?
ओह, जीते रहो जीते रहो बेटा।
लो आजकल साधुओं के पीछे पड़ा। कितना बास मारता है, कौन सा तेल लगाता है?
अच्छा धर्म भैया।
ये मेरा बेटा जो है ना, देवता है देवता।
आहा, कोई देवता वेवता नहीं है, काला नाग है काला नाग। जितना झुकता है उतना ही गहरा काटता है। तन डोले मेरा मन डोले मेरा।
Govinda, ओ Govinda, देख लेना एक दिन सारी दुनिया जान जाएगी कि वो धर्म का अवतार है।
<laughs> अरे और पियो मेरे साधु।
हरिओम दिनेश्वराय नमः, हरिओम दिनेश्वराय नमः।
जो धर्मात्मा होते हैं हसीनाएं उन्हीं के आगोश में होती हैं।
अरे मेरे यार की अदा तो देखो, एक हाथ में सुराही और दूसरे हाथ में सुराहीदार गर्दन, पीले पीले हरि नाम का प्याला। सरकार कुछ बूंदे इधर भी।
अरे मेरे चुन्नू मुन्नू, तुम तो जानते हो हम हर चीज मिल बांट कर खाते हैं, बाद में बचा खचा तुम भी खा लेना।
परंतु किंतु चिंतु, कपड़ों की तरह आप यार भी तो बदल डालते हैं धन्ना बाबू। आजकल आपने धर्म को अपना भाई और उसकी मां को अपनी सगी मां बना रखा है।
अबे गधे, धर्म का मामा मिनिस्टर बन गया है, अगर उसे रिश्तेदार नहीं बनाऊंगा तो सरकार से ठेके कैसे लूंगा?
हाँ।
इसलिए मैंने धर्म की माँ को अपनी माताजी बना लिया है।
चंपी करा लो चंपी, राधेशाही चंपी, बादशाही चंपी, किसानी चंपी।
आ,
माँ तुम कहो तो तुम्हारी भी चंपी कर दूं।
ओए,
चुप चुप, बस तुम दोनों भाइयों की जोड़ी इसी तरह सलामत रहे तो मैं समझूंगी कि गंगा नहाई।
अबे मालिश कर रहा है। अरे क्या हड्डी तोड़ रहा है मेरी।
ना तो मैं हड्डी तोड़ रहा हूँ ना ही मैं मालिश कर रहा हूँ, मैं तो भाई चमचागिरी कर रहा हूँ।
हाँ, अब फिर क्या कर रहा है? चमचागिरी?
हाँ, जब से तुमने उस उल्लू के पट्टे धनेश्वर से दोस्ती कर ली है, उसे अपना भाई बना लिया है, मुझे तो फिक्र लग गई है कसम से।
हाँ। अबे वो तो मेरा मुंह बोला भाई है, लेकिन तू तो मेरा लहू है, लहू।
हाँ वो तो है।
हम्म।
ना दिन ना ना दिन ना दिन ना दिन ना दिन ना दिन ना ना।
अरे अरे अपने डांस कंपटीशन का रिहर्सल मेरे सर पे कर रहा है क्या?
Dance competition?
हाँ।
मैं चला, अरे मैं चला डांस कंपटीशन के रिहर्सल के लिए।
अरे किधर? अरे मेरा सर कौन दबाएगा?
मुझे माफ कर दो, कल दबा दूंगा।
अरे तेरा रिहर्सल मेरे सर पे चढ़ा।
बाय बाय।
अरे सुन।
चाहता रहूंगा जन्म जन्म। अरे ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म। पपरितो पपरुता पपरितो पपरुता रे। ए ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म। ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म। पपरितो पपरुता पपरितो पपरुता रे।
We love you, we love you, we love you, you, Govinda. We love you, we love you, we love you, you, Govinda.
मुझ पे फिदा यहाँ सारे हंसी, दिल ये किसी पे न आया कभी, तेरी अदा पे मर गया मैं, मुझ पे तू कर जाने जाना यकीन। ए मुझ पे फिदा यह सारे हंसी, दिल ये किसी पे न आया कभी, तेरी अदा पे मर गया मैं, मुझ पे तू कर जाने जाना यकीन। आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम, आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम। अब ना जुदा होंगे हम। गीता गीता ओ गीता, या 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 या, ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म।
प्यार की राह में पहला पहला कदम मैंने देखा तुझे, प्यार से जो सनम तेरी आंखें झुकी, तुझको आई शर्म, इन्हीं निगाहों पे हम लुट गए जानम। हे, हे प्यार की राह में पहला पहला कदम मैंने देखा तुझे, तुझको आई शर्म। अरे आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम, आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम। अब ना जुदा होंगे हम। गीता गीता ओ गीता, या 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 या, ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म।
We love you, we love you, we love you, you, Govinda. We love you, we love you, we love you, you, Govinda. मैं हूँ कहीं और दिल है कहीं, मेरा ही दिल मेरे बस में नहीं। झूम के जब मैं नाचूं यहाँ, झूमे गगन और झूमे जमीन। मैं हूँ कहीं और दिल है कहीं, मेरा ही दिल मेरे बस में नहीं। झूम के जब मैं नाचूं यहाँ, झूमे गगन और झूमे जमीन। आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम, आ मेरी बाहों में झूम, आ मेरे होठों को चूम। अब ना जुदा होंगे हम। गीता गीता ओ गीता,
या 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 ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म। अरे ओ जाने मन मुझे रब की कसम, तुझे चाहता रहूंगा जन्म जन्म।
मजा आ गया यार कसम से डांस कंपटीशन के अंदर। ये तो गीता ने भी डांस बहुत अच्छा किया था। छे, छेलू का जो ग्रुप था ना, छेलू का, वो तो साले भांड की तरह नाच रहे थे। ये भांड तो नहीं कहीं। हम्म
हम्म, मुझे भी देखने दे।
अबे देख ले देख ले, आखिरी बार देख ले, इसके बाद ये घोचू लोग इस इलाके में नजर नहीं आएंगे। चलो तो।
दीदी, पवित्र दीदी, ओफो कहाँ हो तुम? देखो मैं क्या जीत कर लाई हूँ। दीदी, क्या हुआ, क्यों इतना शोर मचा रही है? बस दिन भर मधुमक्खी की तरह घर के कामकाज का छत्ता बुनने में लगी रहती हो। देखो आज तुम्हारी गीता ने कॉलेज में इनाम जीता है, धूम मच गई हमारे नाम की।
गीता, तुम्हारे इस इनाम जीतने से मुझे बहुत खुशी हुई।
दीदी, आज ये इनाम मुझे तुम्हारी वजह से मिला है। खुद बिना पढ़ी लिखी रहकर घर का सारा काम देखती हो तुम, और बापू को मजबूर करके मुझे कॉलेज में दाखिल करवाया।
तेरा नाम सारी दुनिया में रोशन हो जाए, इसलिए भगवान के सामने रोज दिया जलाती हूँ।
पवित्रा बेटी, सारी जिंदगी दूसरों के लिए दिए जलाती रही, अपने लिए तो कभी सोचा ही नहीं। इनाम इसे मिला है और खुश हो रही है तू। ये तो वही बात हुई कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, इसलिए हमने तुम्हें घर से निकाल देने का फैसला किया है।
क्या क्या कहते हो बापू?
भाई मेरा मतलब है इसका रिश्ता एक जगह पक्का कर दिया।
हाँ हाँ, मेरी बहन गाय है गाय, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी ऐरे गहरे को रस्सी थामने दूंगी। पहले लड़के को मैं देखूंगी। कौन है वो लोग?
अरे तुम मुझे बुद्धू समझती हो? अरे अपने पड़ोस के गांव में अवंती बहन का लड़का धर्म सिंह।
धर्म सिंह यानी Govinda का भाई?
लेकिन तुम Govinda को कैसे जानती हो?
जी जी, वो मेरे कॉलेज में पढ़ता है, बड़ा अच्छा लड़का है। आ, आप चट मंगनी पट ब्याह कर दीजिए।
Govinda के साथ?
हाँ नहीं, मेरा मतलब धर्म सिंह।
ओह धर्म सिंह।
शिवं माधुं तमो सर्व पापं प्रणीत दिव्याकरं दधि शंकरारं शिरो सोमं नमामि शशिं सोमसंभुक्तं भूषं धरणी गर्भसंभूतं विद्युत कांति कुमार शक्ति हस्तं प्रणायं त्रिलोक रूपेण।
ये रहीम रहीम रहीम, देखना देखना क्या क्या लग रही है, क्या जोड़ी लग रही है, है ना?
वो देख आ गई।
हम्म, क्या कर रही हो?
क्यों?
सुबह से जो भी आ रहा है मेरा कोट खराब करने के पीछे पड़ा हुआ है। पहले बच्चे आए थे, उन्होंने खराब किया, फिर दादाजी आए, उन्होंने खराब किया, और अब तुम।
चौ
इसमें बुरा मानने की क्या बात है? तुम्हें तो मालूम है कि मुझे मजाक मजाक में सच बात करने की आदत है।
मैं नहीं बोलती।
अच्छा सुनो, चलने की इतनी जल्दी है, कहो तो तुम्हारे भी फेरे करवा लूं। हाँ?
थोड़ा अपना भी ख्याल रखा कर यार।
अबे वो तेरी शादी में तू मेरा ख्याल रखना।
गुरु, क्या ये कंचन का ऐसे कुंवारी मर जाएगी?
चुप है भैंसे, चुप है।
तो करते हैं।
इस दुनिया में ऐसा कौन सा बहादुर बाप होगा जो इस टैंक के नीचे अपनी बेटी को दे देगा?
हंसले साले हंसले, हर कुत्ते के दिन आते हैं।
रौनकी इसके हाथ इतने खूबसूरत हैं तो चेहरा कितना खूबसूरत होगा।
जी, धन्ना बाबू, अभी तो आपने इसके रूप का ट्रेलर देखा है, जब आप इसके रूप की पूरी फिल्म देखेंगे ना तो आपकी तो आपकी तो बांछें खिल जाएंगी।
कल मुंह दिखाइए, वहीं मुंह दिखाई में आंखें चार कर लेंगे।
हाँ
हाँ।
चल हवा कर।
भाभी, भाभी, मेरा नाम Govinda है, मैं हूं तुम्हारा इकलौता डालडा लाडला देवर।
बहुत ही आवारा है ये, कई बार हमारी मटकी फोड़ी है इसने।
मटकी फोड़ता है ना, और तो कुछ नहीं फोड़ता ना, बेफजूल बकबक किए जा रही हो। अरे भाभी आगे वो खुद देख लेंगे कि मैं कैसा हूं। चलो भाभी जल्दी से टीका लगाओ, चलो। <laughs> मेरी भाभी माँ, <laughs> तुम्हारा पांव इसलिए छुआ कि तुम बन गई हो मेरी भाभी और तुम्हारे हाथ में है घर की चाबी। तो जरा बंदे का ख्याल रखना, दाना पानी ठीक से देते रहना, और भैया की सहेलियों की बातों में तो बिल्कुल मत आना। ये क्या बोल गया? आ, मेरा मतलब है कि दीदी की सहेलियों की बातों में बिल्कुल मत आना। मैं दोबारा पांव छूता हूं, माफ करना। सारा गांव जानता है कि मैं कितना शरीफ आदमी हूं। मैं चलता हूं।
आइए धन्ना बाबू।
अरे खजूर की तरह आधा अकड़ के क्यों खड़ा है? हाँ, ये क्या खड़े होकर तिलक लगाएगी तुझे? चल नीचे बैठ।
भाभी को मालूम होना चाहिए हमारा मुकाम Govinda से भी ऊंचा है। हम धर्म भैया के दोस्त भी हैं और भाई भी, और सबसे ऊंची भेंट लेकर आए हैं। असली सोने का है ये हार। असली माल पाने के लिए कुछ तो मेहनत करनी पड़ती है।
अरे काहे नखरे दिखा रहा है तू? मालूम है तू गांव का जमींदार है। बैठ नीचे।
<laughs> चलो हम ही झुक जाते हैं, मगर एक शर्त है भाभी, हमारा ये हार हमेशा गले में झूलता नजर आना चाहिए।
कर दे तिलक बहू, ये मेरा बेटा बना हुआ है।
<laughs>
भैया दरवाजा खोलो, भैया गजब हो गया। अरे भैया दरवाजा खोलो, गजब हो गया भैया। भैया दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो।
क्या हुआ? अरे क्या हुआ?
अब अब ऐसी कोई खास बात नहीं है, वो हमारा कुछ रह गया है आ, भीतर।
क्या रह गया?
आ, वो <laughs> भाभी भाभी भाभी, अरे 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 क्या कर रहे हो?
ओफो Govinda, चल चल बाहर निकल, बाहर अभी इसी वक्त बाहर निकलो।
अरे भैया भैया एक वो बात कहनी रह गई थी, एक एक बात कहनी थी, वो बात ये कहनी थी भैया।
हाँ क्या? अरे अरे Govinda ये क्या कर रहा है?
<laughs>
ओ ओ ए घोचू,
अरे चरणदास को पीने की जो आदत ही ना होती तो आज मियाँ बाहर और बीबी अंदर कभी ना सोती ना सोती ना सोती।
अबे Govinda चल बाहर। अरे
अरे भैया इतनी जल्दी काहे की पड़ी है? <laughs>
अबे घोचू, सुहागरात मेरी है तेरी थोड़ी।
आदत ही ना होती, आदत ही ना होती, आदत ही ना। अरे भाभी मुझसे क्या पर्दा, पर्दा तो बड़े और बूढ़ों से किया जाता है, बूढ़ों से, भैया से करना है। मुझे शक्ल दिखाओ, शक्ल दी आई।
घोचू चल बाहर निकल, बाहर निकल,
दरवाजा खुल गया, मैं अंदर था, दरवाजा खुल गया, कोई बात नहीं। भैया अंदर दरवाजा खुल जाए, छी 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 छी, मैं नहीं देख सकता।
बाहर निकल, बाहर निकल, बाहर।
अरे मैं नहीं, अरे अच्छा भैया भैया, अरे भैया, अच्छा भैया मुझे तुमसे एक इंपॉर्टेंट बात करनी है।
नहीं नहीं नहीं, मैं तेरी बात नहीं सुनने वाला, बाहर निकलो।
अच्छा भैया तुमसे आधी इंपॉर्टेंट बात कर लेता हूँ।
नहीं अरे कुछ नहीं, बाहर जाओ।
अरे सुनो तो। अच्छा भैया गुड नाइट, हैप्पी सुहागरात, बेस्ट ऑफ लक, जम के। हाँ और सुनो, कोई कितना भी दरवाजा ठोके दरवाजा खोलना नहीं, और मैंने जो दूध दिया है ना जरूर पी लेना, मैंने उसमें नींद की गोलियां मिला रखी है, पी लेना। हाँ।
वाह वाह।
धन्ना बाबू गए काम से, गोरी दुल्हनिया ने डाल दिया दिल पे डक्का।
हाय, चिलमन से दिखा के जलवा जालिम ने कर दिया घायल जालिम ने।
वाह।
हाय हाय,
हाय, उल्लू के पट्टे, गंवार, गधे, धर्मू के हाथ लग गया और हम साले दिल महसूस कर रह गए।
परंतु किंतु चिंतु, दिल में सोचने से क्या फायदा? धन्ना बाबू आप देवर तो बन ही गए, धीरे धीरे उंगली पकड़ते पकड़ते पहुंचा पकड़ लो।
अरे इतना सब्र कहाँ है, हम तो सीधे पहुंचा ही पकड़ लेंगे।
पाए लागू भौजी, भैया को खाना खिला के आ रही हो क्या?
प्रणाम।
तुम्हारे भाग पर भी तरस आता है भौजी, ऐसी फूलों जैसी कोमल काया और ये चिलचिलाती धूप में तुम काम कर रही हो। कसम से भौजी, हमें अगर भगवान मिल जाए तो हम उसकी ऐसी तैसी कर दें।
मतलब भगवान से भी जबर हो तुम?
और नहीं तो क्या। अच्छा भौजी, अब तुम ही न्याय करो। हमारे पास इतनी बड़ी हवेली है जिसमें मखमल की मुलायम मुलायम सेजें हैं, जिस पर अपनी ये भरपूर जवानी लिए हम रातें करवटें बदल बदल कर काटते हैं, और इधर तुम इतनी नाजुक काया लिए हुए धूप में झुलस रही हो। भौजी लाओ तुम्हारा बोझ हम उठा। अरे नाराज हो गई, हम तो तुम्हारे देवर ही हैं, Govinda के जैसे ही हैं, तुम तो जानती हो।
जानती हूँ, मगर तुम नहीं जानते कि देवर भाभी का रिश्ता माँ बेटे का रिश्ता होता है।
अरे राम राम राम, भाभी भाभी मेरे ख्यालात तो बहुत पवित्र थे। भाभी जीप में छोड़ आता हूँ। एक ना एक दिन तो मैं
हम्म, एक घंटे से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, कहाँ थी तुम?
माँ जी के पैर दबा रही थी।
ओहो, माँ जी के साथ तो पूरा दिन बिताती हो, कम से कम रात का वक्त तो मेरे साथ बिताओ। हाय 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 हाय, ओ तुम्हारी यही अदाएं तो मुझे बर्बाद कर। अरे ओ हो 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 हो, कहाँ से आ गया तू?
आ, वो क्या था कि एक जरूरी काम आ पड़ा था।
हाँ,
वो माँ कह रही थी कि तुम भाभी को लेकर गांव जा रहे हो।
हाँ जा रहा हूँ।
तो मुझे जाने देना, मेहमान नवाजी भी हो जाएगी और मेरा दिल भी बहल जाएगा। प्लीज।
हम्म, ठीक है, काम है मुझे शहर में, ठीक है तुम ही ले जाओ।
ले जाओ?
हाँ अरे नहीं नहीं भाई, अभी नहीं, अभी कहाँ से ले जा रहे हो?
चलो।
कल ले जाओ, परसों ले जाओ, तरसों ले जाओ।
ओ, तो कल सुबह सुबह चार बजे भोर में तैयार हो जाना, मैं लेने आ जाऊंगा।
हाँ ठीक है,
अभी सो जाओ। हाँ?
ए, कल तो तुम मायके जा ही रही हो।
वो गुड नाइट तो आई।
ओ, good night.
Good night तो बोलना भूल ही गया। Good night.
Good night. जल्दी दरवाजा बंद करना तो आ जाएगा अंदर।
बंद नहीं करोगे तो भी मैं
ओ, हो, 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 गया।
अरे जीती रहो बेटी, जीती रहो। अरे बेटी, चिट्ठी ना तार ना टेलीफोन, ये तुम अचानक कैसे आ गई?
बस पिताजी मिलने को मन चाहा तो मैं आ गई।
ओ, बेटा जीते रहो जीते रहो, बैठो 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 बैठो।
हाँ प्रणाम। हाँ बैठ जाता हूँ।
अरे बेटी गीता, अरे देखो तो कौन आया है।
हाँ हाँ
जी बापूजी।
चाय पानी का बंदोबस्त करो, पवित्रा और Govinda आए हैं।
गीता, Govinda.
आओ बेटी आओ आओ। तू ठीक तो है ना? तेरा घर कैसा है, तेरी सास कैसी है?
सास नहीं बापू, वो तो मेरी माँ है, माँ। सच, वो मुझे इतना प्यार करती है कि कभी किसी बात की कमी महसूस नहीं होने देती। <laughs> वो घर नहीं स्वर्ग है, स्वर्ग। और बापू, Govinda मेरा इतना ख्याल रखता है कि बस पूछो ही मत।
बेटी तुझे खुश देखकर दिल को तसल्ली हो गई। भगवान गीता को भी तेरी तरह का घर दे दे तो मेरा ये जीवन सफल हो जाए।
बापू, गीता और Govinda की जोड़ी कैसी रहेगी?
अरे बेटी तूने तो मेरे मुंह की बात की। ऐसा हो जाए तो क्या बात है, फिर तो मैं सीधा गंगा स्नान के लिए चला बेटी।
बापू। Govinda, आज मैं तुम्हें ऐसी चाय पिलाऊंगी कि तुम्हें जिंदगी भर याद रहेगा। एक चम्मच नमक, एक चम्मच नहीं, दो चम्मच मिर्ची। ये लीजिए आपकी चाय।
हाँ जी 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 नहीं, मैं घर से ही पी कर आ रहा हूँ।
घर में तो रोज ही पीते हो, यहाँ भी पी लो, आखिर आप तो हमारे मेहमान हैं।
अच्छा आखिर, अच्छा तो ठीक है ठीक है तो पी लेता हूँ, आप भी क्या याद करेंगे। <laughs> ए, बैठ के पीता हूँ।
हाँ हाँ बैठिए ना।
Thank you. हाँ हाँ हाँ।
चाय टेस्टी है ना?
बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी है, बल्कि इसमें टेस्टी टेस्ट भरा हुआ है। हमारे गांव में कभी आइएगा, आपको इससे ज्यादा टेस्टी चाय पिलाऊंगा। अजी आप चाहे तो क्या जहर भी पिला दे तो हंसते हंसते पी जाऊंगा। वैसे आपकी चाय किसी जहर से कम नहीं थी, फिर भी देखिए हंस रहा हूं। ठीक है भाई ठीक है, पी लेता हूं।
नहीं, तुझे मेरी कसम।
Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा। ओ राधा Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा। तेरे बिना जीवन मेरा राधा बिल्कुल आधा। ओ राधा Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा। ओ राधा Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा। जाती कहाँ है इठला के गोरी, तुझसे बंधी है सांसों की डोरी। जाती कहाँ है इठला के गोरी, तुझसे बंधी है सांसों की डोरी। मटकी में माखन माखन की चोरी, तू जानती है ये है मेरी कमजोरी, तू जानती है ये है मेरी कमजोरी। मार डाला Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा। ओ राधा Govinda तेरा कृष्ण कन्हैया, तू है मेरी राधा।
माँ जी, माँ जी, आंख में कुछ कचरा चला गया, बहुत दर्द कर रहा है।
क्या हुआ बहू? आजा इधर आके बैठ जा, मैं निकाल देती हूँ।
<laughs> लो इनसे मिलो, ये कचरा निकालेंगी। हटिए। मुट्ठी भर चावल ढाई घंटा साफ करने के बाद इनके हाथ का चावल खाओ तो उसमें चावल कम और कचरा ज्यादा निकलता है। <laughs> भाभी जरा आके फाड़ो। ये, ये अटका भी तो कहाँ अटका, कुछ समझ में नहीं आया।
आ हा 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 हा, इसे कहते हैं देवर भाभी का सच्चा प्यार। क्यों धर्म भैया, कितने प्यार से आंखों में आंखें डालकर बैठे हैं।
आ, आ गया कचरा।
आ तुम हमें गाली दे रहे हो?
नहीं नहीं, मैं तुम्हें गाली क्यों दूं? मैं इसे कचरा क्यों कहूं? भला मुझे कचरे को कचरा बोलने की क्या जरूरत है? अब म, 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 मेरा मतलब है कि जब भी मुझे इस घर में कचरा नजर आया है मैंने उसे निकाल दिया है। नहीं होता क्या, छोटे छोटे कचरा होता है ना, वो बड़ी बड़ी मुसीबत खड़ी कर डालता है। इसलिए जब भी मुझे कचरा नजर आता है मैं उसे निकाल डालता हूँ, साफ कर डालता हूँ ऐसे।
ओ, ओ,
मेरी आंख में कचरा, धर्म भैया मेरी आंख में से कचरा निकालो।
अबे गया ही नहीं तो निकालेंगे कहां से? चला हटिया हटिया।
माँ मैं अंदर हूँ।
अरे
<laughs> भौजी प्रणाम। शहर से आपके लिए बहुत बढ़िया चंदेरी साड़ी लाए थे।
अबे अपने सर पे लगाने के लिए कोई बगैर बांस वाला तेल भी ले आता, कितना बांस मारता है।
ये साड़ी हम नहीं लेंगे और आइंदा हमारे लिए कुछ नहीं लाना।
देखो माँ, भौजी पे हमारा कोई अधिकार नहीं है क्या?
नहीं नहीं बेटा।
धर्म भैया के पुण्य प्रताप से अब हमारी पांच पांच बसें दौड़ेंगी। परमिट मिल गया है, शहर से परमिट लेके
अच्छा
चोर साला,
आ रहे हैं। और ये तुम्हारे लिए माँ।
यानी परमिट के लिए रिश्वत दे रहा है? अबे खुद तो पाप करता ही है, माँ को क्यों पाप का भागीदार बनाता है?
देखो माँ जी, इसने फिर हमें गाली दी। हमारी खुशी में तो ये खुशी नहीं होता माँ जी।
कुछ नहीं बेटा, ये खुश नहीं है तो क्या हुआ, मैं तो खुश हूं ना। चल अंदर चलकर आराम से बैठेंगे।
चलो,
बहू तीन कप चाय ला।
मेरी चाय में डबल चीनी डालना भौजी।
जा अबे जा जा। इतनी चीनी खाता है फिर भी हरकतें कड़वे करेले की तरह करता है। अबे अगर इतनी चीनी खानी है तो चाय पीता क्यों? चीनी खाना।
इस पापी का वस्त्र मैं अपने शरीर पर हरगिज नहीं पहन सकती, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। Govinda, इसका घर में आना जाना बंद नहीं हो सकता।
अरे भाभी अब तुमने आज्ञा दे दी तो देखो मैं क्या करता हूँ। इसका आना और जाना तो क्या, इसका खाना पीना उठना बैठना नहाना धोना सब बंद करवा दूंगा। हाँ।
ये साड़ी हम नहीं लेंगे और आइंदा हमारे लिए कुछ नहीं लाना।
धन्ना बाबू क्यों दुनिया को जा रहे हो आधी रात को?
क्या कष्ट है सरकार, कुछ हमें भी तो बताओ।
हमारी बेइज्जती कर दी गई। सत्रह सौ रुपए फूक के धमधमाती चंदेरी साड़ी लाए थे, मगर छुआ तक नहीं। अरे मुंह दिखाई पे दस हजार के हार की बलि चढ़ा दी, पर आज तक नहीं पहना। और रात सती सावित्री बनती है।
भाभी
अरे बहन जी,
अरे
सुखी रहो,
कैसी हैं आप? आपकी ट्रांसफर हो गई?
प्रणाम दीदी।
जीते रहो।
दीदी आदाब।
आदाब। हाँ, हम लोगों की यहाँ पोस्टिंग हो गई है। वो थाने का चार्ज संभालने चले गए और मैं यहाँ आ गई। लेकिन Govinda, ये सब क्या नौटंकी हो रही है यहाँ?
हम्म दीदी, राधे श्याम की प्रेम लीला को नौटंकी का नाम देकर गड़बड़ कर रही है ना। आप बैठ जाइए, बैठ जाइए।
अ, अरे
हाँ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। हाँ तो हम कहाँ थे?
हम यहां थे।
हाँ, रात पूनम की बनी सुहागन, चांद का मुखड़ा चूम के, नींद से चौक पपीहा बोला क्या, उम्र पीहा से मिलना झूम के, उम्र पीहा से मिलना।
चमचा आ गया।
Once more, once more.
साला दिमाग चाटू,
हमें भीतर नहीं आने दोगे क्या?
बिल्कुल भीतर आने नहीं मिलेगा। आज से इस घर के कायदे और कानून बदल गए हैं। बाहर के लोग बैठक में बैठेंगे। चलो।
<laughs> वेरी गुड, मगर हम तो घर के भौजी के पैर छूने आए हैं।
आए हैं नहीं, आए थे। क्या है कि जो पाव है ना, वो तीज और त्योहार के दिन छुए जाते हैं, रोज रोज नहीं। क्या है कि ये जरूरी भी तो नहीं कि जो आदमी तेल लगा के चप्पट कंघी करता हो वो शरीफ आदमी हो। बैठक बैठक। वैसे तुम ये तेल कौन सा लगाते हो? सुअर की चर्बी का है क्या?
देखो,
तो घासलेट का होगा, तो पपलेट का होगा। अच्छा जो भी होगा यार, बैठक में बैठो। हाँ, दूर दूर। क्या है कि भैया और माँ घर में नहीं है, तो अगर तुम्हें बैठक में बैठना है तो अपनी ये बैठक इधर घुमा के बैठक में जाके बैठ जाओ।
वो रहीम भीतर और हम बाहर।
क्या है कि हमारे घर में सिर्फ राम और रहीम को ही एंट्री मिलती है, रावण को नहीं।
मैं रावण?
नहीं नहीं, तुम रावण कैसे? रावण तो बहुत विद्वान आदमी था।
देखो, तुम अब हमें शिक्षा मत दो। है? धर्म भैया मेरे कहे बगैर एक कदम नहीं उठाते। माँ अपने मुंह का निवाला निकालकर मुझे खिला देती है और तुम मेरा अपमान कर रहे हो। भाभी, भाभी तुम्हें गवाही देनी पड़ेगी, धर्म भैया के सामने गवाही देनी पड़ेगी कि मेरा अपमान किया इसने।
इसमें मान अपमान की क्या बात है? बैठक में बैठने के लिए तो कह रहे हैं, तुम बाहर जाकर बैठो, धर्म आता ही होगा।
ठीक है, हम सब समझ गए, रहीम भीतर और हम बाहर। अरे आ, अब अब हम इस घर में कभी कदम नहीं रखेंगे, कभी नहीं आएंगे।
अई, चलो, गांव में एक घर तो गंदे कदम से बचा। साला कितना गंदा तेल लगा था, हाथ धोना पड़ेगा।
ये क्या कह रहे हो तुम?
हम सच कह रहे हैं भैया, पिताजी नहीं रहे, घर के एकदम इकलौते हैं, इसलिए तुमको बड़ा भाई मानते हैं। बिन मां के बच्चे हैं, तुम्हारी मां ने हमें ममता दे दी तो हम तुम्हारे घर आ गए भैया, वरना हमें किस चीज की कमी है, किस चीज की कमी है हमको, क्या स्वार्थ है हमारा भैया। अब हम कभी तुम्हारी देहरी पे पांव नहीं धरेंगे, कभी तुम्हारे घर नहीं आएंगे भैया। अरे हमारी तो बहुत बेइज्जती हो गई भैया।
धनेश्वर, ये तुम्हारा अपमान नहीं, हमारा अपमान है। मां, Govinda कहाँ है?
कॉलेज अपना रिजल्ट लेने गया है। क्या है
अब हमें क्या उसके इशारों पर चलना होगा? वो इस घर का मुखिया है क्या जो उसके बनाए हुए कानून पर हमें अमल करना होगा?
आखिर बात क्या है, मुझे भी तो कुछ बता।
बात यह है मां कि धानेश्वर आपकी इज्जत करता है, आपका आशीर्वाद लेने आता है। इस गांव का इज्जतदार आदमी है, वक्त बेवक्त काम आता है।
हाँ,
उसका अपमान करके Govinda ने उसको घर से बाहर निकाल दिया। क्यों?
ये झूठ है।
और उस वक्त घर में मैं मौजूद थी, उसने उसे बैठक में बैठने को कहा था। और वैसे भी पर पुरुष को पराए घर के चौके तक घुसना नहीं चाहिए।
मंजूर है, मान गया तुम्हारी बात, लेकिन जब रहीम इस घर में बिना रोक टोक के नाच और गा सकता है तो उस बेचारे धानेश्वर ने क्या बिगाड़ा? वो तो मेरा दोस्त है, मेरा भाई है।
आपका दोस्त है तो आपका दोस्त बना रहे, मगर हम औरतों से दोस्ती ना गांठे। गांव की सभी औरतें कहती हैं कि उसका चरित्र ठीक नहीं है।
मैं सब जानता हूं कि गांव की कौन कौन सी औरतें ये बातें करती हैं, ये सब मिलीभगत है। एक शरीफ आदमी को यूं ही बदनाम किया जा रहा है। Govinda की तरह उसका नाम किसी लड़की के साथ नहीं जुड़ा है आज तक।
<laughs> भैया मैं पास हो गया।
भैया मुंह मीठा करो, Govinda पास हो गया।
<laughs> अरे क्या बात है भैया, तुम नाराज हो हमसे? हम लोगों ने कोई अपराध किया क्या?
जब तुमने हमको इज्जत नहीं देने का फैसला कर ही लिया तो हम तुमसे संबंध क्यों रखें? धानेश्वर इस घर में कदम नहीं रखेगा, उसी तरह हम तुम्हारे दोस्त रहीम को इस घर में कदम न रखने दे तो? जिस तरह रहीम तुमको प्यारा है उसी तरह धानेश्वर हमको। वो चूल्हे चौके तक जा सकता है और मैं जो इस घर का बड़ा हूं, मेरा दोस्त नहीं, क्यों?
भैया इस इलाके में दस दस कोस दूर तक लोग जानते हैं कि रहीम कितना शरीफ आदमी है।
मतलब यह कि तुमने कह दिया कि यह शरीफ है और धानेश्वर नहीं, और हम मान ले। Govinda, तुम हद से बाहर जा रहे हो।
भैया गुस्सा ठंडा करो, हमें देखने से अगर तुम्हारा जी जलता है तो आइंदा इस घर में हम कभी नहीं आएंगे। लेकिन हमारी एक ही इल्तिजा है कि Govinda और आप दोनों एक ही लहू हो, एक ही मां के जाए हो। मुसीबत में ना मैं काम आऊंगा ना धनेश्वर, काम आएगा तो सिर्फ तुम्हारा अपना लहू काम आएगा।
भैया भैया मत जाने दो उसे, रोक लो उसे प्लीज भैया, रोक लो।
कान खोलकर सुन लो Govinda, तुमने मेरे दोस्त का अपमान किया है, तुमको उससे जाकर माफी मांगनी होगी, तब रहीम इस घर में आ सकता है।
भैया
यह तुम्हारी सजा है।
मैं तुम्हारे कहने पर कुछ भी कर सकता हूं, किसी के भी कदमों पर नाक रगड़ सकता हूं सिर्फ तुम्हारे कहने पर। लक्ष्मण की तरह अपने सीने पर शक्ति झेल सकता हूं, लेकिन उस पापी धनेश्वर के सामने नहीं झुक सकता। वो कमीना है, कुत्ता है, नीचे साला। भैया भैया मुझे गलत मत समझो, मैं तुम्हारा भाई हूं भाई, कोई दुश्मन नहीं हूं।
कोई दुश्मन नहीं हूं मैं तुम्हारा।
वाह रौनकी, मजा आ गया। टकरा गई ईंट से ईंट, बज गए युद्ध के नगाड़े। वाह!
परंतु किंतु चिंतु, इससे आपको क्या मिला?
हाँ जी, इससे आपको क्या मिला?
आगे आगे देखो, धर्म और Govinda के इस घर का होता है क्या।
एग्जाम में पास क्या हो गए, मुझसे मिलने तक नहीं आए। बोलो क्यों नहीं आए? कितने बेचैन थे हम।
मैं बहुत परेशान हूँ गीता। भैया ने उस कमीने धनेश्वर की वजह से मुझसे बोलना तक छोड़ दिया है। यहाँ तक कि यहाँ तक कि देखते भी नहीं मेरी तरफ।
भाई से भाई का कभी झगड़ा होता है क्या? आज नहीं तो कल जीजा जी का गुस्सा उतर जाएगा और फिर सब ठीक हो जाएगा।
चल मोटू धक्का मार। आई। ओ गुरु, वो देखो Govinda गीता लैला मजनू की तरह मोहब्बत की कबड्डी खेल रहे हैं।
अब गीता को पवित्रा बना दूंगा।
परंतु किंतु चिंतू, वो कैसे?
गीता को पवित्रा कैसे बनाओगे आप?
वैसे मत पूछ, गीता और पवित्रा में फर्क ही कितना है। अब मेरी गोली गीता के कंधे से चलेगी और घायल होगी पवित्रा।
कमीने, कुत्ते, नालायक, तेरी ये मजाल।
मारो मारो भैया और मारो, हमें तुम जान से मार डालो। ऐसा पवित्र दृश्य देखने के बाद हम तो खुद ही जिंदा नहीं रहना चाहते।
झूठे, मैं तेरी जबान खींच लूंगा। ऐसी गंदी बात करते हुए शर्म नहीं आई तुझे?
अरे भैया, आजकल तो सच बोलना ही पाप हो गया। हम तो आए तुम्हें आगाह करने और तुम हमें मार रहे हो। अरे तो लूट लेना घर की इज्जत।
याद रखना, अगर ये बात सच नहीं निकली तो मैं तुझे जान से मार डालूंगा।
भैया तुम में सच्चाई देखने की हिम्मत है? अगर है हिम्मत तो आओ भैया, आओ मेरे साथ।
अरे अरे ये क्या कर रही हो? बकरी दूध देगी मेंगने डाल के, गाय दूध देगी लात मार के, और लड़की पप्पी देगी धक्के मार के। चलो बैठो बैठो।
छोड़ दो ना।
अरे कौन दीदी? कैसी दीदी? कैसी दीदी? कौन है दी? दी, दी दीदी तुम्हारी दीदी यानी कि भाभी। ओ भाभी, ओ बात के ऐसी कुछ नहीं थी।
अरे अरे शर्माते क्यों हो? तुम दोनों की शादी तो मैं बहुत जल्द करवाऊंगी।
<laughs> भाभी वो तो सब ठीक है, लेकिन ये माने तब ना। कहाँ गई वो भाभी? दरअसल बात क्या थी कि भाभी तू तो सब समझती है।
अरे नहीं, अरे
भाभी तू कितनी अच्छी
देख लो उस Govinda का असली रूप, देख लो।
लाओ मुझे रिवॉल्वर दो, लाओ।
नहीं भैया नहीं, ऐसा मत करो भैया, बहुत अनर्थ हो जाएगा।
इससे ज्यादा अनर्थ और क्या हो सकता है जो मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं। लाओ मुझे रिवॉल्वर दे दो, मैं आज ही इसे खत्म कर देता हूं। लाओ।
नहीं भैया नहीं, मैं नहीं छोड़ूंगा। आप गुस्से में आप खून कर देंगे।
तो क्या होगा? फांसी हो जाएगी उसकी, मुझे परवाह नहीं। रिवॉल्वर दो।
भैया भैया फांसी से बड़ी चीज है इज्जत। जरा सोचिए, सारे गांव में आपकी बदनामी हो जाएगी। बीवी भाई सब मिल जाते हैं मगर गई हुई इज्जत नहीं मिलती भैया। और मेरे साथ मेरे घर चलो भैया, चलो। घोर कलयुग आ गया है भैया, किस पे आदमी भरोसा करे किस पे ना करे। सगा भाई मां समान भाभी के साथ।
उल्टा
भैया भैया क्या कर रहे हो भैया तुम?
हट जा मेरे रास्ते से
भैया क्या कर रहे हो भैया?
कमीने। मुझे भाई कहते हुए तुझे शर्म नहीं आती? दगाबाज, नीच, जलील कुत्ते, मैंने अपना खून पसीना एक किया है, सारा सुख चैन तुझ पर निछावर किया है, और बदले में बदले में तूने मेरी पीठ में खंजर घोंपा है।
ये क्या कह रहे हो भैया? हाँ,
अपने गिरेबान में झांक कर देख, देवर भाभी का रिश्ता मां बेटे का रिश्ता होता है, लेकिन तूने तूने उस रिश्ते को धब्बा लगा दिया है। कमीने, कमीने, ये पापी काम करने से पहले तुम मर क्यों नहीं गया? हाँ?
ये तुम नहीं, तुम्हारी दारू बोल रही है। आपकी सौगंध भैया, अगर आपकी जगह कोई और होता तो आज खून में नहा जाता।
नहीं छोड़ दो इसे।
छोड़ो! बख्शा तो मैंने है तुझे, घर की मान मर्यादा आड़े आई, वरना तेरे टुकड़े टुकड़े करके चील और कौवों को खिला देता। हाँ?
ये लो, ये लो और मार डालो मुझे। निकाल लो अपने अरमान, टुकड़े टुकड़े कर डालो मेरे और खिला दो चिल कौवों को। लेकिन लेकिन सती सीता जैसी मेरी भाभी पर कलंक मत दो।
मैं पूछता हूं, इतना घिनौना इल्जाम देने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? उस उस कमीने धनेश्वर की धनेश्वर की संगत में रहकर कितने गिर गए हो तुम, कितने गिर गए हो।
एक तो चोरी और ऊपर से सीना जोरी। आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा हरामखोर।
नहीं, ये क्या हो गया है तुझे? किस राक्षस की रूह सवार हो गई है तुझ पर? एक ही माँ के जाए होकर उसी की आंखों के सामने अपने खून की होली खेलोगे? फेंक दे ये कुल्हाड़ी, मैं कहती हूँ फेंक दे, फेंक दे।
हट जाओ माँ, हट जाओ। माँ, इसने तेरी कोख को कलंक लगाया है। आज मैं उसे इसके लहू के साथ धोऊंगा।
नहीं, अगर तुझे लहू की ही प्यास है तो मेरा लहू पी ले। अपने गुस्से की आग मुझ पे शांत कर ले बेटे, पर एक भाई दूसरे भाई के लहू का प्यासा बने यो मैं हरगिज़ नहीं देख सकती। मार दे मुझे, मार दे मुझे, मार दे बेटे, मार दे, मार दे मुझे।
कमीने, चला जा इस घर से, अपना काला मुंह लेकर जा।
नहीं, नहीं बेटे, मेरे होते हुए तू इस घर से नहीं जा सकता।
नहीं मां, अब नहीं, अब मैं इस घर में नहीं रहूंगा मां। सुना भैया तुमने, मैं जा रहा हूं, नहीं रहूंगा मैं इस घर में। अरे भैया, अगर तुम मुझे जान से मारकर इस जमीन में गाड़ भी देते ना, तो मुझे कोई अफसोस नहीं होता, मुझे कोई अफसोस नहीं होता। लेकिन जाने से पहले मेरी बात हर आदमी सुन लो, ये मेरी भाभी नहीं, ये मेरी माँ है, ये मेरी माँ।
राम ने लक्ष्मण पे कभी न जुल्म ढाया, राम ने लक्ष्मण पे कभी न जुल्म ढाया, हाँ बैरों के कहने पे अपनों को ठुकराया। भाभी माँ के रिश्ते पे ये कैसा कलंक लगाया। भाभी माँ के रिश्ते पे ये कैसा कलंक लगाया। माँ की ममता चीखी, हाय रे कलयुग आया।
हाय रे कलयुग आया।
अरे तुम कैसी माँ हो, सौतेली माँ की तरह खड़ी तमाशा देखती रही। और ये भाई, ये भाई नहीं दुर्योधन है, दुर्योधन। मेरे फूल जैसे भाई को घर से निकालते हुए तुम लोगों को जरा शर्म नहीं आई? बोलो, चुप क्यों हो? और इस बेचारी भोली भाली गाय पर कलंक लगाते हुए तेरी जबान क्यों नहीं कट गई? उसमें कीड़े क्यों नहीं पड़ गए? और अब यहाँ बैठे किस बात का मातम मना रहे हो? जवाब दो।
दीदी, औरत के पास असमत के सिवा और क्या होता है? अच्छा होता ये सीता की तरह लोगों के बीच मेरी भी अग्नि परीक्षा ले लेते।
अच्छा होता अगर मैं ही मर जाती, कम से कम ये दिन तो नहीं देखने पड़ते। पता नहीं ये आग किसने लगाई। बेचारा Govinda न जाने कहाँ भटक रहा होगा। छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, मेरी बेटी को मत लेके जाओ, मेरी बेटी का दहेज मत लेके जाओ, मैं तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ।
खबरदार, अब अगर तुम लोगों ने इन मासूम औरतों पर हाथ उठाया तो तुम्हारा हाथ काटकर गले में लटका दूंगा। अपनी अपनी बंदूकें फेंक कर बाहर आ जाओ। अगर किसी ने होशियारी करने की कोशिश की तो गोली मार दूंगा।
भैया।
भाग गए साले।
बेटा, तू तो शक्ति का अवतार है, अगर तू वक्त पे ना आया होता तो ये घर बर्बाद हो जाता। भगवान तेरी उम्र सौ बरस की करे।
बीड़ू, अपन तो तेरे को दुश्मन समझा था, मगर तुम तो दोस्त निकले यार, माफ करना।
दोस्त, अपनी जिंदगी में किसी से दुश्मनी नहीं। हाँ दुश्मनी है तो बुराई से, बदनीयती से है। लेकिन तुमने मुझे दोस्त कहा है तो मेरी एक बात याद रखना, हमारा देश, हमारा धर्म, हमारी संस्कृति हमें यही सीख देती है कि जब भी किसी की मां, बहन या बेटी की इज्जत लूटी जा रही हो तो मर मिटना, लेकिन उसे माफ मत करना। जो माफ कर दे वो कायर है, बुज़दिल है। वो एक बहन का भाई नहीं, एक बेटी का बाप नहीं, अपनी मां का बेटा नहीं, इस धरती का बेटा नहीं।
तुम दिलेर ही नहीं, महान इंसान भी हो, मगर तुम्हारा ये हाल लगता है जिंदगी में कुछ वांदा हुआ है।
हाँ दोस्त, कुछ ऐसा ही है। किस्मत ने मुझे बिल्कुल दरबदर का बना दिया है। मुझे खुद मालूम नहीं कि मैं कहां जाऊंगा, क्या करूंगा।
बेटा, तुम जैसे फरिश्ते को तो मंदिर में बिठा के पूजना चाहिए।
बाजी, मुझ पत्थर को कोई मंदिर में बैठाकर क्या पूजेगा? मैं तो खुद एक मंदिर का ठुकराया हुआ इंसान हूं।
अगर ऐसी बात है दोस्त, तो आज के बाद तुम अपन के साथ रहेगा।
हाँ बेटा।
दीदी, ये सब कैसे हो गया दीदी? धर्म भैया तो Govinda से इतना प्यार करते थे, तो तो फिर Govinda इस तरह घर छोड़कर क्यों चला गया?
लगता है भगवान हमसे रूठ गया है। जिस घर में खुशियों के फूल बरसते थे वहां अंगारे बरसने लगे और उसकी लपेट से मैं और Govinda दोनों झुलस गए। एक Govinda ही था जिसे मैं अपना सुख दुख कहकर मन हल्का कर लेती थी। गीता, जाने से पहले तुमसे तो मिला होगा, कहाँ गया है वो?
नहीं, वरना मैं उसे हरगिज नहीं जाने देती, कभी नहीं। लेकिन उसने तो मुझे भी पराई समझा। वो वो एकाएक इतना कठोर क्यों हो गया दीदी? अच्छा, मैं चलती हूँ।
ये लो कागज, ये लो कलम, दिल पे मेरे लिख दो सनम। ये लो कागज, ये लो कलम, दिल पे मेरे लिख दो सनम, कि तुमको हमसे प्यार है, कि तुमको हमसे प्यार है, कि तुमको हमसे प्यार है, कि तुमको हमसे प्यार है।
अरे छोड़ो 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 कागज, छोड़ो कलम, मेरे लहू से लिख लो सनम। छोड़ो कागज छोड़ो कलम, मेरे लहू से लिख लो सनम। हाँ हमको तुमसे प्यार है, हाँ हमको तुमसे प्यार है, हाँ हमको तुमसे प्यार है, हाँ हमको तुमसे प्यार है।
अरे ओए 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 ओए, ये लो कागज, ये लो कलम।
अरे छोड़ो कागज छोड़ो कलम।
अगर हम तुमसे दूर जाए, अरे लौट न चाहे पर लौट न पाए, तो क्या भूल जाओगी, याद तक ना आओगी।
अरे ऐसी बातें क्यों करते हो, मुझे डरा कर क्यों हंसते हो, क्या रुलाना ठीक है, यूं सताना ठीक है।
तुम तो पागल हो गई हो, मैं तो यूं ही झूठी बातें बोल बैठा।
अरे छोड़ो छोड़ो ये लो कागज ये लो कलम,
अरे छोड़ो कागज छोड़ो कलम।
तेरी सांसें मेरा जीवन, तेरा दिल है और मेरी धड़कन, साथ साथ हम चले, साथ साथ हम रुके,
ओ मांग तेरी मैं भर दूंगा, और तुझे सुहागन मैं कर दूंगा। नाम अपना तुझको देके, प्यार अपना तुझसे लेके।
इस ज़मीं से आसमां तक तू है मेरा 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 उस जहां तक।
अरे छोड़ो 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 कागज, छोड़ो कलम, मेरे लहू से लिख लो सनम। छोड़ो कागज छोड़ो कलम, मेरे लहू से लिख लो सनम। हाँ हमको तुमसे प्यार है, हमको तुमसे प्यार है, हमको तुमसे प्यार है, हमको तुमसे प्यार है।
प्यार है, अरे ओए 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 ओए, ये लो कागज ये लो कलम,
ओ मेरे लहू से लिख लो सनम,
ये लो कागज ये लो कलम,
ओ मेरे लहू से लिख लो सनम,
ये लो कागज ये लो कलम,
ए मेरे लहू से लिख लो सनम,
ये लो कागज ये लो कलम,
ओ मेरे लहू से लिख लो सनम।
तुम इस तरह कहाँ चले गए थे Govinda?
भैया ने जिस तरह से बेइज्जत करके मुझे घर से बाहर निकाला, मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा।
नहीं Govinda, ऐसा मत सोचो। भगवान पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी, तुम मेरे साथ ही रहोगे।
नहीं गीता, अभी तो मैं छेनू के साथ उसके गांव गंगापुर में रह रहा हूं।
क्या तुम मुझे गैर समझते हो?
नहीं गीता, ये बात नहीं, लेकिन सबसे पहले मुझे उस कमीने के साथ हिसाब किताब करना है जिसने हमारे घर को आग लगाई।
धर्म भैया,
हाँ?
धर्म भैया, माँ जी।
घर में कोई नहीं है।
अच्छा, घर में कोई नहीं है। हाँ, धर्म भैया खेत में गए होंगे, माँ जी मंदिर में गई होगी।
अरे क्या बात है पवित्रा भाभी, बड़ी उदास नजर आ रही हो। अरे हमसे कहो, हम भी तो Govinda से कुछ कम नहीं है।
तुम तो Govinda के पांव की धूल भी नहीं हो, चले जाओ यहाँ से।
<laughs> भाभी वैसे बड़े दुख की बात है, बिना इज्जत दिए इज्जत नीलाम हो गई। अब अगर मैं तुम्हारी इज्जत ले लूं भाभी तो मुझे आज कौन रोक सकता है? हा?
चुप, शोर मत मचा, चुप। कमीने, कुत्ते, तूने ही मेरे घर को बर्बाद किया। आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। बहू, बहू।
धानेश्वर, धानेश्वर, अरे कहां जा रहे हो? अरे रुको तो सही। माँ, क्या बात है धानेश्वर ऐसे क्यों? अरे क्यों रो रहे हो तुम लोग, क्या हुआ?
बेटे, तूने Govinda पे झूठा कलंक लगाया।
हाँ?
आस्तीन का सांप तो वो पापी धनेश्वर है। आज उसने अपने घर की इज्जत पर हाथ डाला।
माँ ये क्या कह रही तुम? हाँ?
सच कह रही हूँ बेटे, अगर मैं ना आती तो आज अनर्थ हो जाता।
धानेश्वर, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। धानेश्वर, ओए धानेश्वर, किधर है तू हरामखोर? धानेश्वर, मर्द का बच्चा है तो बाहर निकल, आज मैं तुझे नरक पहुंचा के ही छोड़ूंगा। धानेश्वर,
जल तू जला तू आई बला पटा तू जल तू जला तू।
उठ उठ। कहां है धानेश्वर, कहां है?
वो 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 तो सुबह से नहीं है जी।
तुझे नहीं मालूम कहां है?
नहीं नहीं
नहीं मालूम? तूने तो उसका चमचा है, कहां है वो?
नहीं जी, मुझे नहीं मालूम।
नहीं मालूम, नहीं मालूम, नहीं मालूम।
मैं तो उसका चमचा हूँ जी, मैं चमचा हूँ, मुझे मत मारो जी।
कहां कहां है वो?
मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, मुझे कुछ नहीं पता जी, नहीं पता।
कहां भागेगा तू धानेश्वर, कहां?
चींटी के भी पर निकल आए हैं। वो यहां आया था मुझे मारने। अरे वो मुर्दा मुझे क्या मारेगा, मैं खुद ही उसे मुर्दा बना दूंगा और कोई सबूत भी नहीं मिलेगा।
धर्म सिंह, देखा ठाकुर धनेश्वर से दुश्मनी का मजा।
धनेश्वर!
पवित्रा रानी, अब तेरा क्या होगा?
भाभी, ये सब क्या हो गया? कैसे हो गया? किसकी नजर खा गई मेरे भैया को? किसने मारा भैया को? भाभी, भाभी ये सब क्या हो गया?
मेरा धर्म भैया, मेरा धर्म भैया गए। धर्म भैया मुझे छोड़ के चला गया।
हत्यारे, तूने ही मेरे सुहाग को उजाड़ा है। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी, मैं तेरा खून क्या करूंगी। माँ जी मुझे छोड़ दो, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। माँ जी मुझे छोड़ दो, माँ जी मुझे छोड़ दो, माँ जी मुझे छोड़ दो।
अरे भाई कमाल है, हम तो मातम पूर्ति के लिए आए थे यहाँ पे।
झूठे, तुम हत्यारे हो, हत्यारे हो। जीजा जी कर लो गिरफ्तार, चढ़ा दो फांसी पर, सूली पे लटका दो, तभी मेरे दिल की आग ठंडी होगी। माँ जी।
Govinda, तुम्हें नहीं मालूम तुम्हारे घर पे दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है।
नहीं छेनू, कह दे के झूठ है। छेनू, छेनू तुझे मेरी दोस्ती की कसम, कह दे के झूठ है।
गीता का टेलीग्राम है दोस्त। और आज एक बात बोलता हूं, उस हरामजादे धनेश्वर को खत्म कर दे जिसने तेरे भाई का कत्ल किया है। ये ले Govinda, उड़ा दे उस हरामजादे को।
मेरे जीते जी मेरे भाई का खून बह गया। कसम है मेरे भाई, तेरे खून के बहे हुए एक एक कतरे की, उस आस्तीन के सांप का सर मिट्टी में रौंद दूंगा। धनेश्वर कुल घाती कुत्ते, Govinda तेरा काल बनकर आ रहा है। बना ले जितनी माच बनानी।
गाओ धनेश्वर की शान में गाओ, सबको गाकर सुनाओ कि धनेश्वर धर्म का अवतार है। आज से तू Govinda की महफिल में नहीं, मेरी महफिल में गाएगा।
हमने जब भी गाया है खुदा की शान में गाया है, खुदा के नेक बंदों के लिए गाया है। तेरे जैसे नीच और कमीने के लिए गाकर मैं मालिक के शान में गुस्ताखी नहीं कर सकता, समझे? छोड़ दो मुझे।
Govinda के वफादार कुत्ते, इससे पहले कि मुझे बहुत गुस्सा आ जाए, गाओ, मुझे खुदा समझकर गाओ, मेरी शान में गाओ।
शान तो ईमान वालों की होती है कुत्ते। तेरे पाप का घड़ा भर चुका है, किसी भी वक्त फूटने वाला है, समझे? बहुत जल्दी फूटने वाला है।
धन्ना बाबू जरा इधर तो देखिए।
<laughs> तुझे मैं अभी मार के <laughs> रंग में भंग नहीं डालूंगा। पहले उस हसीना के साथ मौज मजा करूंगा, फिर तुझे जान से मार दूंगा। ले जा बांध दो इस कुत्ते को।
अरे चल चल, मर गए मारने वाले।
मारा मारी छोड़ो, इस भरपूर बल खाती जवानी से नाता जोड़ो।
ये कली कश्मीर से चली भोपाल में पली और आपके आगोश में खिलेगी
खिलेगी, किंतु चिंतु परंतु।
जंगल में राज शेर का।
हाँ?
अच्छा, ये तो बिजली है, बिजली। ए बिजली, जरा चमक के दिखाओ ना।
जोश है उमरिया में, लोच है कमरिया में, जोश है उमरिया में, लोच है कमरिया में, घुंघरू भी बांधे हैं नचाने वाला चाहिए। ए, मैं हूँ एक बांसुरी, अरे मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए। जोश है उमरिया में, लोच है कमरिया में, जोश है उमरिया में, लोच है कमरिया में, घुंघरू भी बांधे हैं नचाने वाला चाहिए। मैं हूँ एक बांसुरी, हाँ मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए। फूल मेरी बगिया में खिले हैं बहार के, दाने जैसे बिखरे हो काबुली अनार के।
वो फूल मेरी बगिया में खिले हैं बाहर के, दाने जैसे बिखरे हो काबुली अनार के। गोरा गोरा रूप है ये, चांदनी की धूप है ये, चांदनी की धूप में, ओ चांदनी की धूप में, अरे चांदनी की धूप में नहाने वाला चाहिए, चांदनी की धूप में नहाने वाला चाहिए। मैं हूँ एक बांसुरी, ए मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए। बोतलों के पानी में रंगों की बहार है, मेरे अंग अंग में शराब का खुमार है। वो बोतलों के पानी में रंगों की बहार है, मेरे अंग अंग में शराब का खुमार है। जिसके दिल में प्यास जगे आके चार घूंट भरे, पीने वाला चाहिए, पीने वाला चाहिए, एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए। मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने वाला चाहिए, मैं हूँ एक बांसुरी बजाने।
धनेश्वर कुत्ते, भूल गया कि जिस इंसान का तूने कत्ल किया उसका लहू अभी तक जिंदा है। मेरा लहू इतना सफेद नहीं हुआ कि अपने भाई की मौत का बदला न ले सकूं। पकड़ो इसे, पकड़ो, जाने न पाए।
Govinda, भाभी का बहुत बुरा हाल है।
रहीम, मेरा भाई मर गया, मेरा भाई मर गया।
Govinda,
ये सब क्या हो गया भाभी? ये सब क्या हो गया? ये सब
देखा बेटा, तेरे जाते ही सारा घर उजड़ गया।
मैं मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा उसे मां, जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जान से मार डालूंगा उसे, जान से मार डालूंगा उसे।
नहीं नहीं बेटे, नहीं।
मैं हूं ना मां, मैं हूं। हाँ,
Govinda, अपने आप को मेरे हवाले कर दो।
नहीं बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो?
इसने रोनकी को गोली मारकर कानून को हाथ में ले लिया है।
नहीं, ये नहीं हो सकता।
अगर कानून के इतने सच्चे पहरेदार हो तो जाकर धनेश्वर को गिरफ्तार क्यों नहीं करते?
एक हत्यारा पुलिस और कानून को चकमा देकर दिन दहाड़े सीना तान के घूम रहा है, आखिर क्यों?
उसके खिलाफ जुर्म का कोई सबूत नहीं, जबकि Govinda ने भरे लोगों के बीच गोली चलाई है। देखो Govinda, तुम्हारी भलाई इसी में है, तुम अपने आप को मेरे हवाले कर दो।
अगर तुमने मेरे भाई को हाथ भी लगाया तो मैं अपनी जान दे दूंगी।
प्रीति, बचपना मत करो, मेरे रास्ते से हट जाओ, हट जाओ मेरे रास्ते।
नहीं, जा Govinda, भाग जा, जा, तुझे मेरी कसम मेरे भाई, भाग जा।
मैं कहता हूं हट जाओ,
मैं जा रहा हूं मां।
रुक जाओ Govinda, वरना गोली मार दूंगा।
थानेदार साहब, बेहतर होता कि आप ये गोली इस गांव की हिफाजत के लिए चलाते, लेकिन अब जो काम आप और आपका कानून नहीं कर पाया वो Govinda करके दिखाएगा। हट जाओ।
रुक जाओ Govinda, गोली मार दूंगा।
नहीं, चलाइए गोली। रुक क्यों गए? चलाइए गोली, मेरे सीने के पार कर दीजिए और अपने कानून की आग को ठंडा कीजिए।
इस घर का एक चिराग तो पहले ही बुझ गया और अब आप पूरे घर में अंधेरा करना चाहते हैं क्या? कैसे रिश्तेदार हैं आप? तब कहाँ था आपका कानून जब मेरा सुहाग मिटाया गया? आज तक मेरे पति का कातिल क्यों नहीं पकड़ा गया?
अरे अगर बहादुर हो तो आओ, हो जाए दो दो हाथ।
बहुत गुरूर है अपने आप पर। अभी देखता हूं कितना दम है तुम्हारे बाजुओं में। तुम बहादुर हो और बहादुरों की हम कदर करते हैं।
रौनकी बच गया सरकार।
तो रौनकी मरा नहीं।
हाँ जी वो बच गया।
रौनकी के बच जाने से Govinda साला तो बच ही जाएगा, साथ साथ रौनकी भी हमारा दुश्मन बन जाएगा। इसलिए <laughs> रौनकी, अब तेरी रौनक इस दुनिया में नहीं रहेगी। मुझे माफ करना।
साहब, रौनकी मर गया।
क्या? ओ नो! Govinda, तुम अपने आप ही फंसते जा रहे हो।
Govinda, मां का प्रसाद लो मेरे भाई, मां की शक्ति तुम्हारी रक्षा करेगी।
ये अरे ये क्या किसी की रक्षा करेगी? इसके हाथ में है ही क्या जो ये रक्षा करेगी? हाँ, ये सब झूठ है, ढोंग है, बकवास है सब।
ऐसा मत कहो मेरे दोस्त, ये सारी दुनिया ऐसी शक्ति के इशारे पर ही तो चल रही है।
तो क्या धनेश्वर जैसे पापी भी इसी शक्ति मां के बलबूते पर धरती मां का सीना रोंद रहे हैं, इंसानियत के पीठ में खंजर घोंप रहे हैं? और तुम्हारी ये मां, तुम्हारी शक्ति मां आंखें मीच कर सो रही है। देखते देखते हमारा हंसता हंसाता सुखी संसार उजड़ गया, लेकिन तुम्हारी शक्ति मां की पथरीली आंखों में आंसू तक ना आए। मैं नहीं मानता तुम्हारी इस मां को, मैं नहीं मानता इस शक्ति मां को। और अगर यह है भी तो सिर्फ पापियों और जालिमों को पनाह देती है, इंसानों को नहीं।
कि धरती पे जुल्म जब जब बढ़ता है तो मां की आंखें कायरों की भीड़ में छुपे हुए किसी ऐसे सच्चे माई के लाल की तलाश करती हैं जो मां की परीक्षा की कसौटी पर खरा उतरे।
और शायद वो माई के लाल तुम हो। क्यों?
मुझे इसी बात का तो दुख है कि मैं मां की कसौटी पे खरा नहीं उतरा। मेरे भाई, तुम्हें शक्ति का इस्तेमाल डाकू बनकर नहीं बल्कि एक मिसाल बनकर करना होगा। मां तुम्हारे रोम रोम में शक्ति भर देगी।
अगर ये मां है तो इसके सीने में वो धड़कता हुआ दिल होना चाहिए जो बेटे के दर्द और उसकी कसक का एहसास कर सके।
शायद मां ने तुम्हें हमारे पास इसीलिए भेजा है। मां को प्रणाम करो और आशीर्वाद लो। जय अम्बे मां।
धनेश्वर, बारह कुत्ते कहाँ छुप कर बैठा है? चूहे की तरह छुपता क्या है? बारह साले।
लगता है भाग गया कुत्ता कहीं का।
सरदार वो भाग गया, सिर्फ माल मिला है।
मुझे माल नहीं, मुझे धनेश्वर चाहिए।
बड़े साहब, मैं कहीं का नहीं रहा, मैं बर्बाद हो गया। गुंडे Govinda ने मेरा पुश्तैनी मकान तोड़ फोड़ डाला, सब लूट लिया। अब तो नौबत ये है साहब, जान बचाने के लिए रातों को खेतों में छुपना पड़ता है। और हमारे इलाके की पुलिस साहब उनके कानों पे तो जू तक नहीं रेंगती साहब।
क्या बकते हो?
झूठ कहे तो गोली से भून दो, हमारा क्या है, हम तो गांव छोड़कर शहर में बस जाएंगे। अगर दिन दहाड़े डकैतियां पड़ी तो पुलिस की इज्जत का क्या होगा? वैसे भी पुलिस की बदनामी कुछ कम नहीं है माई बाप।
क्या मतलब है तुम्हारा? हमारी पुलिस सो रही है?
सोई है या नहीं ये तो मुझे नहीं पता, मगर भाई भतीजावाद बहुत चल रहा है साहब। Govinda का जीजा ही हमारे थाने का इंचार्ज है और उसी की पनाह में हमारा सारा गांव तबाह हो रहा है साहब।
तुम सच कह रहे हो?
बिल्कुल सच कह रहा हूं हुजूर।
ओ, ठीक है, मैं खुद वहां जाकर देखता हूं।
खुदा आपको सौ बरस की उम्र दे। एक खास बात और हुजूर, कल रक्षाबंधन है और Govinda अपनी बड़ी बहन को बहुत मानता है, तो उससे राखी बंधवाने जरूर आएगा। आप वहीं उसे पकड़ सकते हैं।
नहीं Govinda, पुलिस को शक है कि तुम बहन के घर पर राखी बंधवाने जरूर जाओगे, इसीलिए वहां पर पुलिस का कड़ा बंदोबस्त है। मैं और मेरे साथी भी तुम्हारे साथ चलेंगे।
नहीं विक्रम, मैं अपने लिए तुम लोगों की जान जोखिम में नहीं डाल सकता। एक मेरी बहन ही तो है जिसने हमेशा मेरा साथ दिया है। मैं राखी बंधवाने जाऊंगा और अकेला जाऊंगा।
हे भगवान, एक भाई तो मेरा तूने पहले ही छीन लिया, अब Govinda की रक्षा करना।
Govinda,
देख बहना, मैं आ गया।
Govinda, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। भैया, त्योहार तो बार बार आते हैं, लेकिन जिंदगी जिंदगी तो दोबारा नहीं मिलती मेरे भैया।
तेरे भैया की जिंदगी उसकी बहन से बढ़कर नहीं। चल चल चल, इसे राखी बांधे चल।
राखी तो बंधवा चुके Govinda, आप हथकड़ी बंधवाने के लिए तैयार हो जाओ। खबरदार, चालाकी नहीं, वरना सीना छलनी कर दूंगा।
जीजा जी मुझे बचा लीजिए।
खबरदार Govinda, छोड़ दीजिए, मैं कहता हूं छोड़ दीजिए मुझे।
रुकिए।
हट जाइए। Govinda रुक जाओ, नहीं तो गोली मार दूंगा।
रुक जाओ, मैं कहती हूँ रुक जाओ, मेरी बात मान लो।
हट जाओ प्रीति, हट जाओ, अरे हट जाओ, जल्दी चलो, हट जाइए आप।
नहीं नहीं नहीं,
हट जाओ, हट जाइए, जल्दी, और तेज चलाओ। और रहा, भाग गया साला, पर मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं Govinda.
Govinda पकड़ा गया, निकल गई हेकड़ी साले की। एक एक करके मेरे सारे कांटे साफ हो गए। पवित्र रानी, अब तो मुझे कोई नहीं रोक सकता। मैं आया हूं।
बहू, गाय भैंसों को अंदर बांध दे, लगता है तूफान आने वाला है।
जी माँ जी।
हे राम।
उस दिन जब मैंने तुम्हारा हाथ थामा था, तब अगर मेरी बात मान ली होती तो आज आज तुम सुहागन भी होती और हमारी प्राण प्यारी भी। मगर तुम तुम तो सती सावित्री हो ना, इसलिए हमारी बात नहीं मानी, अपनी इज्जत का बाजार में जुलूस निकलवाया। आज तुम्हारे देवर जी जेल में सड़ रहे हैं और पति वो तो परमेश्वर को प्यारे हो गए। अब मुझे कौन रोकेगा? कोई नहीं।
नहीं, मत छुओ मुझे, मत छुओ मुझे, बचाओ।
चिल्लाओ और जोर से चिल्लाओ, जी भरकर चिल्लाओ, तुम्हारी ये आवाजें लौट कर तुम्ही को डराएगी।
ये पाप है धन्ना बाबू, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, ये पाप है धन्ना बाबू, इसकी इज्जत मत लूटना धन्ना बाबू, इसकी इज्जत मत लूटना धन्ना बाबू, ये पाप है, ये पाप है धन्ना बाबू।
रहीम भैया, भाभी,
भाभी, भाभी, भाभी।
अरे बहू, बहू क्या हो गया? बहू, बहू बोलती क्यों नहीं? बहू बोल, बहू क्या हुआ? हाय भगवान, सारे कपड़े फट गए हैं। बहू बोल क्या हुआ? किसने तेरी ये हालत बनाई बिटिया? बोल बहू, बहू बोल बेटी, बोलती क्यों नहीं बहू? हे भगवान, ये तू क्या कर रहा है हमारे साथ भगवान? क्यों हमसे अन्याय कर रहा है? बिटिया बोल, बेटी बोल।
भाभी, क्या हो गया तुम्हें? तुम कुछ बोलते क्यों नहीं? भाभी, बोलो ना भाभी।
दीदी, ये क्या हुआ दीदी?
बहन जी, ये सब क्या हो गया? बेटी, बेटी गीता आई है तुझसे मिलने के लिए।
दीदी मेरी तरफ देख दीदी, मैं गीता हूँ, तू मेरी तरफ देखती क्यों नहीं? दीदी बोलना दीदी।
नहीं, ये हमारी यारी के नाम पर धब्बा है, तौहीन है तौहीन। डाके हमने भी डाले हैं, खून की होली खेलना हमारा पेशा है। दुहाई मां ज्वाला देवी की, किसी की इज्जत आबरू हमने नहीं लूटी। मैं इस पापी दरिंदे को जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
नहीं विक्रम, ये govinda का कर्ज है, ये उसी को उतारने दो। Govinda जेल में है, हमें उसे निकालना है।
जला के राख कर दूंगा, मिटा के खाक कर दूंगा, गंगा की कसम, दुर्गा माँ की कसम, धरती माँ की कसम, ईमान की कसम, अपनी जान की कसम, अपनी जान की कसम। नाम मिटा के रख दूंगा इस धरती से शैतान का। लहू का रंग एक है दुनिया के हर इंसान का। दर्द बड़ा ही होता है, दर्द बड़ा ही होता है जब किसी का बहे लहू, वो चाहे हो तेरा लहू या मेरा लहू, मेरा लहू।
भाभी,
नहीं नहीं Govinda नहीं, मेरे पाँव मत छुओ। अब मैं इस काबिल नहीं रही। मैं मैं अपवित्र हो गई हूँ।
कौन कहता है कि तुम अपवित्र हो? कौन कहता है कि तुम अपवित्र हो? भाभी, तू तो तू तो पावन गंगा की तरह पवित्र है।
नहीं नहीं
दूसरों के पाप की सजा अपने आप को मत दो भाभी। तेरे चरणों की सौगंध, मैं उस चांडाल को ऐसी सजा दूंगा, ऐसी सजा दूंगा कि वो मरने के बाद भी जन्म जन्म तक भूल नहीं पाएगा।
नहीं, सजा तो मैं दूंगी, इसीलिए तो जिंदा रही। बस तुम्हारा ही इंतजार था, वरना मेरे दिल की ज्वाला शांत नहीं होगी।
तुम्हारे सीने की भड़कती हुई ज्वाला में मैं उस पापी के लहू की आहुति दूंगा। चलो भाभी, आओ मेरे साथ।
क्या कहते हो? कहता हूँ धन्ना बाबू चोर है, पापी है। इसने पवित्रा भाभी की इज्जत लूटी और ना जाने कितनी लड़कियों की इज्जत लूटी इसने। धर्म भैया और रौनकी का खून भी इसी ने किया है। इसको पकड़ो, मारो।
नहीं, ये नहीं हो सकता। Govinda जेल तोड़कर भाग आया है। ठीक है, अब मैं ये खेल ही खत्म कर दूंगा। Govinda,
किसी ने हिलने की कोशिश की तो गोली मार दूंगा।
नहीं छोड़ूंगी जलील कुत्ते कमीने। Govinda, इसे जिंदा मत छोड़ना।
Govinda, पकड़ लो इसे, भागने मत देना।
इस कमीने को इतनी आसानी की मौत मत मार Govinda, ये ले।
Govinda, Govinda नहीं, नहीं Govinda मुझे माफ कर दे। Govinda पागल मत बन, दरवाजा खोल दे Govinda. नहीं Govinda खोल दे मुझे।
चिल्ला साले, जोर जोर से चिल्ला।
नहीं Govinda नहीं,
तेरी ये चिल्लाने की आवाज उन अबलाओं की चीखों पुकार के नीचे जिनके तूने इज्जत लूटी इतनी दब गई कि इंसान तो क्या भगवान के कानों तक नहीं पहुंच सकती।
मुझे मुझे बाहर निकालो। Govinda खोल दे मुझे, माफ कर दे मुझे।
हरामजादे, अफसोस तो इस बात का है कि तेरा तो यहाँ सिर्फ जिस्म जलेगा, लेकिन जिस आग में मैं जलता आया उसका तो धुआं तक नहीं दिखता साले।
Govinda खोल दे मुझे, मुझे माफ कर दे।
तूने मेरे देवता जैसे भाई को मार डाला, मेरी देवी जैसी भाभी की इज्जत लूटी तूने।
नहीं, नहीं Govinda,
न जाने कितने सुहागनों के सुहाग उजाड़े तूने, न जाने कितने लोगों की जिंदगियां बर्बाद की, लेकिन आज आज मैं तेरे जिस्म की ऐसी होली जलाऊंगा, ऐसी होली जलाऊंगा कि आज से कोसों दूर तक कोई भी कमीना ऐसी गंदी हरकत करने की हिम्मत नहीं करेगा।
नहीं, नहीं Govinda,
रुक जा Govinda.
लगा दे आग।
नहीं Govinda नहीं, इसके गंदे खून से अपने हाथ मत रंग। इसकी मौत मेरे हाथों लिखी है।
हाँ भाभी हाँ।
नहीं Govinda नहीं। जिंदगी भर तूने दूसरों के खून से होली खेली है, आज मैं तेरी जिंदा होली जलाऊंगी।
नहीं, भाभी नहीं, भाभी नहीं,
मेरा इंतकाम पूरा हो गया।
भाभी
अब मैं जा रही हूँ। बापू, गीता, आओ।
भाभी, भाभी नहीं, नहीं भाभी।
दर्द बड़ा ही होता है, दर्द बड़ा ही होता है जब किसी का बहे लहू, वो चाहे हो तेरा लहू या मेरा लहू, मेरा लहू।
मेरा लहू, मेरा लहू।